नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 3 दिसंबर गुरुवार दोपहर 1 बजे राजस्थान की खास खबरें। बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें fighter news को और प्रेस करें बेल आइकन को। टोंक और जयपुर एसीबी ने भीलवाड़ा में बड़ी कार्रवाई करते हुए भीलवाड़ा यूआईटी के एससी रमेश्वर लाल सहित एक्सीएन सतीश और एएन ब्रह्मालाल को 1 लाख रुपए की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। टोंक एसीबी के एएसपी विजय मीना ने बताया कि तीनों ने बिल पास करने की एवज में 5 लाख रुपए की घूस मांगी थी। आरोपियों ने परिवादी से 3 लाख रुपए पहले ही ले लिए थे। आज गुरुवार को एसीबी ने 1 लाख रुपए की रिश्वत लेते तीनों को गिरफ्तार कर लिया। इस कार्रवाई में जयपुर ग्रामीण एसीबी टीम का भी सहयोग रहा। यह कार्रवाई ACB DG BL Soni, ADG Dinesh MN के निर्देश पर की गई। मसाला किंग के नाम से मशहूर एमडीएच के मालिक महाशय धर्मपाल गुलाटी का आज गुरुवार को निधन हो गया। 98 साल के धर्मपाल गुलाटी ने दिल्ली के माता चंदन देवी अस्पताल में आखिरी सांस ली। जानकारी के अनुसार गुरुवार सुबह उन्हें हार्ट अटैक आया, जिसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया। पिछले दिनों उनकी कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी, लेकिन वह कुछ दिन बाद ठीक हो गए थे। महाशय धर्मपाल गुलाटी का जन्म 27 मार्च 1923 में पाकिस्तान के सियालकोट में हुआ था और यहीं से उनके व्यवसाय की नींव पड़ी थी। अलवर जिले के बानसूर पुलिस थाने के नजदीक खेत में पड़ी हुई कड़बी में लुक्का छिपी का खेल खेलते हुए बच्चे कड़बी में छिप गए। खेलते हुए बच्चे तभी कड़बी में आग लग जाने से एक बच्चे की मौत हो गई, वहीं 2 बच्चे झुलस गए। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने बताया कि ग्रामीणों की मदद से आग को बुझाकर बच्चों को अस्पताल भिजवाया गया, जहां 5 वर्षीय आशीष निवासी पलवल हरियाणा की मौत हो गई। वहीं 3 वर्षीय अमित सहित एक अन्य बच्चा झुलस गया। मृतक आशीष और अमित अपने माता पिता के साथ ननिहाल मौसी के होने वाली शादी में गांव देवली जिला पलवल हरियाणा से कस्बे के पुलिस थाने के निकट आए थे। बीकानेर जिले के नोखा थाना क्षेत्र में लूट की वारदात सामने आई है। जानकारी के अनुसार लुटेरे कार चालक को पिस्तौल दिखाकर फॉर्च्यूनर गाड़ी लूटकर फरार हो गए। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने बताया कि घटना नेशनल हाईवे 89 पर एक्सिस बैंक के आगे हुई। यह गाड़ी बीरमसर गांव के सरपंच सहीराम डूडी की थी। यह सारी वारदात सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। एएसपी सुनील कुमार ने बताया कि लूटी हुई फॉर्च्यूनर रोड़ा गांव के पास दुर्घटनाग्रस्त हालत में मिली थी। इससे पुलिस को अंदेशा है कि लुटेरे ड्राइविंग के मामले में नौसिखिए थे। पुलिस लुटेरों की तलाश में जुटी है। जोधपुर जिले के मथानिया थाना क्षेत्र में 23 वर्षीय युवती से दुष्कर्म का मामला सामने आया है। पीड़िता ने थाना में नामजद आरोपी के खिलाफ दुष्कर्म का मामला दर्ज करवाया है। पुलिस ने बताया कि युवती का मेडिकल करवाया जाएगा। वहीं आरोपी को पकड़ने के प्रयास शुरू कर दिए हैं। पुलिस मामले की जांच कर रही है।
कोटा जिले की रेलवे कॉलोनी थाना क्षेत्र में एक 7 वर्षीय बालक की खेलते खेलते छत से गिरने पर मौत हो गई। पुलिस ने बताया कि रामदास नगर पुरोहित जी की टापरी निवासी 7 वर्षीय सूरज घर की छत पर खेलते समय गिर गया। उसे गंभीर हालत में अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। पुलिस ने शव का पोस्टमार्टम करवाकर शव परिजनों को सौंप दिया। इस बार नए वर्ष पर 33 आईपीएस अधिकारियों को प्रमोशन का तोहफा मिलेगा। इनमें 2008 बैच के 13 आईपीएस, 2007 बैच के 7 आईपीएस, 2003 बैच के 10 आईपीएस और 1996 बैच के 3 आईपीएस अधिकारी शामिल हैं। सीएस निरंजन आर्य की अध्यक्षता में आज सचिवालय में आईपीएस के अलग अलग स्केल्स में प्रमोशन को लेकर स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई। इनमें इन आईपीएस अधिकारियों के प्रमोशन को लेकर अनुमोदन हुआ। कोटा जिले के नयापुरा थाना क्षेत्र में एक पति ने पहले पत्नी को दहेज के लिए परेशान किया और नहीं देने पर मारपीट की। जब पत्नी ने पुलिस केस कर दिया तो कोर्ट से जमानत मिलते ही पति नयापुरा स्थित कोर्ट परिसर में पत्नी से लड़ाई करने लगा। कोर्ट परिसर में देखते ही देखते हंगामे की स्थिति बन गई। पति ने आव देखा न ताव और पत्नी को 3 बार तलाक बोलकर 3 तलाक दे दिया। पुलिस ने पीड़िता अफसाना की शिकायत पर पति शाकिर अली के खिलाफ केस दर्ज करके मामले की जाँच शुरू कर दी है। बांसवाड़ा जिले के कलिंजरा थाना क्षेत्र में वर्ष 2017 में युवक और युवती से मारपीट करने और उन्हें निर्वस्त्र कर सरेआम घुमाने के 3.5 साल पुराने प्रकरण में विशेष अदालत ने 5 आरोपियों को 7 साल कठोर कैद की सजा सुनाई। घटना के बाद पीड़ितों का वीडियो भी वायरल किया गया। कोर्ट ने इस अपराध के लिए भी दोषियों को 3 साल के कठोर कारावास और 5 लाख आर्थिक दंड से दंडित किया है। परिवादी ने अपनी रिपोर्ट में 24 जनों के खिलाफ नामजद शिकायत की थी, लेकिन कोर्ट ने पुलिस जांच, पत्रावलियों के अवलोकन और मौजूदा साक्ष्यों के आधार पर कालू, सुखराम, सरदार प्रभुलाल और आपू उर्फ बाबूलाल को अलग अलग धाराओं में दोषी माना। जोधपुर जिले के बोरानाड़ा थाना क्षेत्र में एक हैंडीक्राफ्ट फैक्ट्री में आग लग गई। आग की सूचना पर नगर निगम की 10 फायर ब्रिगेड की गाड़ियों और पुलिस मौके पर पहुंची और आग पर काबू पाया। आग से लाखों रुपए के हैंडीक्राफ्ट का सामान जलकर राख हो गया। पुलिस ने बताया कि शास्त्री नगर, बोरानाड़ा, बासनी से दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पाया। आग लगने के कारणों का फिलहाल पता नहीं लग पाया है। बांसवाड़ा शहर के अगरपुरा के सेक्टर 8 में एक ट्रांसपोर्टर के घर चोरी को वारदात सामने आई है। जानकारी के अनुसार पीड़ित महिपाल सिंह ने एक रात सोने रहे मकान से 4000 रुपए के नकदी और 21 तोला सोने व 65 तोले चांदी के जेवर चुरा ले गए। महिपाल सिंह ने बताया कि देव दिवाली होने से वह परिवार के साथ 29 नवंबर को पूजा करने के लिए आसपुर पैतृक गांव गए थे। अगले दिन सुबह उनका बेटा जब लौटा तो चोरी का पता चला। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने अज्ञात चोरों की तलाश शुरू कर दी है।
ताज़ा तरीन खबरों के लिए fighter news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई न्यूज़ अपडेट होते ही आपके फ़ोन की घंटी बज जाए।
Once again.